गैस सिलेंडर के ऊपर लिखे इन नंबरों का मतलब क्या होता है और गैस सिलेंडर बेलनाकार ही क्यों होता है, किसी और शेप का क्यों नहीं होता। तो आज की वीडियो में LPG गैस सिलेंडर के बारे में कुछ ऐसी बातें जानेंगे जो निन्यानवे प्रतिशत लोग नहीं जानते हैं। वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। नंबर वन, आपको जानकर हैरानी होगी कि जिससे आप अपना खाना पकाते हैं वह LPG गैस गंधहीन होती है और इसमें बदबू के लिए एथिल मरकैप्टन मिलाया जाता है। इसकी वजह से गैस में बदबू हो जाती है और इसी खास एलिमेंट की वजह से गैस लीकेज का पता चलता है और बड़ी दुर्घटना होने से बच जाती है। Number two, L P G gas cylinder का कलर लाल क्यों होता है? तो वो इसलिए कि लाल रंग खतरे का सिग्नल होता है और LPG एक ज्वलनशील गैस है, इसलिए इसको लाल रंग से रंगा जाता है। नंबर थ्री, LPG गैस का कनेक्शन लेते ही ग्राहक का पचास लाख का बीमा हो जाता है, लेकिन इसकी जानकारी एजेंसी आपको नहीं देती है। गैस की वजह से दुर्घटना होने पर चालीस लाख का बीमा पास होता है। अगर यह घटना समूह में होती है तो पचास लाख तक का बीमा मिलता है। नंबर फोर, क्या आपको पता है कि ऑस्ट्रेलिया में वाहनों में पेट्रोल डीजल से ज़्यादा LPG का इस्तेमाल किया जाता है। नंबर फाइव, LPG गैस अन्य ईंधनों की तुलना में कम पॉल्यूशन फैलाती है। नंबर सिक्स, LPG गैस की खोज डॉक्टर वाल्टर स्नेलिंग ने सन उन्नीस सौ बारह में की थी। नंबर सेवन, जिस LPG सिलेंडर का उपयोग आप अपने किचन में खाना पकाने के लिए करते हैं उस LPG सिलेंडर का आविष्कार डॉक्टर गॉटलिब डाइमलर निकेतन ने किया था। नंबर एट, आप लोगों ने यह देखा ही होगा कि गैस सिलेंडर या गैस के टैंकर हमेशा बेलनाकार या गोल ही होते हैं, चौकोर या आयताकार क्यों नहीं होते? ऐसा इसलिए होता है कि जब किसी तरल पदार्थ या गैस को किसी पात्र में डाला जाता है तो सबसे ज़्यादा दबाव उस बर्तन के कोनों पर पड़ता है। इस स्थिति में बर्तन के कोनों से रिसाव होने और बर्तन के फटने का खतरा हो सकता है। बेलनाकार होने की वजह से यह बर्तन के चारों तरफ समान दबाव बनाता है, बस इसी वजह से सिलेंडर को चौकोर न बनाकर गोलाकार बनाया जाता है। Number nine, L P G gas cylinder के नीचे की रिंग में ये छेद क्यों होते हैं? तो वो इसलिए कि गैस को लगातार इस्तेमाल करने से सिलेंडर का तापमान बढ़ जाता है। गैस सिलेंडर के नीचे की रिंग में छेद होने की वजह से प्राकृतिक ठंडी हवा इन छेदों में प्रवेश करती है और गर्म हवा बाहर निकल जाती है, जिससे सिलेंडर का तल ठंडा बना रहता है। इस रिंग में ये छेद नहीं होंगे तो गर्म हवा बाहर नहीं निकल पाएगी, जिससे दुर्घटना हो सकती है। Number ten, L P G gas cylinder के ऊपर की पट्टी पर ये नंबर लिखे होते हैं और इनका क्या मतलब है? दरअसल ये सीक्रेट इन्फॉर्मेशन होती है। यह एक तरह की टंकी की समय सीमा होती है जिस पर ए बी सी डी लिखा होता है और आगे दो संख्या लिखी होती हैं, जैसे ए ट्वेंटी थ्री, यहाँ पर ए बी सी डी महीने हैं और आगे की जो दो संख्या हैं वो साल हैं। इसमें ए यानी कि जनवरी फरवरी मार्च, बी यानी कि अप्रैल मई जून, सी यानी कि जुलाई अगस्त सितंबर और डी अक्टूबर नवंबर दिसंबर हैं। और इसके आगे दो संख्याएं लिखी होती हैं, जैसे बी तेईस लिखा है तो जून दो हज़ार तेईस के बाद इसे यूज ना करें। जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें।